Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम लोग gp rating कोर्स के बारे में जानेंगे कि TS Rahman में क्या-क्या होता है और टोटल सब चीज़ जानेंगे TS Rahman के बारे में, ठीक है ना। तो सबसे पहले gp rating कोर्स होता क्या है वो देखेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद gp rating में TS Rahman को ज्वाइन कैसे करें वो भी देखेंगे। फिर उसके लिए ELIGIBILITY CRITERIA क्या होता है वो भी देखेंगे। फिर मेडिकल्स में क्या-क्या होना ज़रूरी है, ठीक है। फिर कोर्स की fees कितनी है और एज क्या है, फॉर्म कब आएगा, ये सब चीज़ TS Rahman के बारे में हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है ना। तो अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना, ठीक है। चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे gp rating होता क्या है। तो gp rating देखो क्या होता है कि ये एक जनरल पर्पस रेटिंग होता है, ठीक है, जनरल पर्पस रेटिंग होता है। It is department on boat responsible for maintaining the ship and its equipment. It is one of the most crucial role on the ship, ensuring everything in in good condition so that everyone can perform their duties effectively. तो देखो gp rating जो करके शिप पे जाते हैं उनका काम क्या होता है, वो शिप का मेंटेनेंस करते हैं और साथ में शिप पे जो इक्विपमेंट यूज़ होते हैं उनका भी अच्छे से मेंटेन करते हैं, ठीक है, ताकि वो इजीली वे में वर्क कर सके, ठीक है। तो चलो आगे बात करेंगे हम लोग कि कैसे ज्वाइन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है gp rating जो है वो सिक्स मंथ का प्रोग्राम होता है, ठीक है। That you can join after completing class 10th और ट्वेल्थ इन एनी स्ट्रीम। तो gp rating ज्वाइन करने के लिए TS Rahman में अगर आपके पास टेंथ ट्वेल्थ किए हुए हैं और iti भी किए हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपके पास passport होना कंपलसरी है, ठीक है। और passport का LINK मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक। तो जिसके पास passport नहीं है वो passport के लिए अप्लाई कर देगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखेंगे हम लोग ELIGIBILITY CRITERIA क्या है TS Rahman के लिए। तो ELIGIBILITY CRITERIA क्या है देखो एक एक करके। Tenth standard pass from government recognise board with subject English, mathematics and science with 40% aggregate, English 40% in tenth और ट्वेल्थ। तो सिंपल सी बात है कि आपने टेंथ पास किया है किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, चाहे वो सीबीएसई हो या आपका स्टेट बोर्ड हो, ठीक है, तो आप gp rating कर सकते हैं। तो उस टेंथ क्लास में इंग्लिश, मैथमेटिक्स, साइंस इन सब में 40% मार्क्स होने चाहिए, ठीक है।
और इंग्लिश में इंग्लिश में फोर्टी परसेंट टेंथ और ट्वेल्थ में होने चाहिए। अगर आप ट्वेल्थ किए हैं तो ट्वेल्थ में फोर्टी परसेंट होने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे कि twelfth standard any stream pass from government recognise board with forty percent aggregate, English forty percent tenth twelfth, but subject English mathematics and science at tenth. तो ये जो है वो कि अगर आपने ट्वेल्थ क्लास किया हुआ है, ठीक है, किसी भी स्ट्रीम से, साइंस स्ट्रीम, कॉमर्स, आर्ट्स, किसी भी स्ट्रीम से ट्वेल्थ किया है और ट्वेल्थ में आपके फोर्टी परसेंट हैं और इंग्लिश में टेंथ और ट्वेल्थ में फोर्टी परसेंट होना कंपलसरी है, ठीक है। और टेंथ क्लास में मैथमेटिक्स, साइंस, इंग्लिश ये तीन सब्जेक्ट भी कंपलसरी है, ठीक है। तो आप gp rating ज्वाइन कर सकते हैं TS Rahman में। और अगर आप iti किए हैं, यहाँ पे देखो passing two year ITI course, fitter, machinist, mechanic, welder, turner, अगर आप इन पाँचों सब्जेक्ट से iti कोर्स किए हैं अप्रूव्ड बाय डीवीईटी रिकॉग्नाइज, ठीक है, डीवीईटी अप्रूव्ड कॉलेज से अगर आप iti पास किए हैं विथ मिनिमम फोर्टी परसेंट, ठीक है, in final year and minimum forty percent in English in class tenth and twelfth, ठीक है। तो और आपके पास फोर्टी परसेंट मिनिमम फाइनल ईयर में मार्क्स होने चाहिए, ठीक है, और टेंथ और ट्वेल्थ में फोर्टी परसेंट इंग्लिश के सब्जेक्ट में कंपलसरी है, ठीक है। ये आप कहीं पे भी लिख लो, अगर आपका फोर्टी परसेंट से कम है इंग्लिश में तो आप नहीं ज्वाइन कर सकते, ठीक है, फोर्टी परसेंट इंग्लिश चाहिए, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट देखेंगे हम लोग कि मेडिकल्स में क्या होना चाहिए, ठीक है, कि आपके आप तो मेडिकल्स में the rating should have distance vision six by six in better eyes and six by nine in other eyes. तो इसके कहने का मतलब है कि आई साइट जो है वो सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए। अगर आपके दोनों आंखों में सिक्स बाई सिक्स है तो अच्छी बात है, ठीक है, अच्छी बात है। और अगर एक आंख में सिक्स बाई नाइन है और दूसरे आंख में सिक्स बाई सिक्स है तो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या लिखा है, normal colour vision shall be tested by Ishara test charge. इशारा टेस्ट चार्ज का मतलब आप समझते हैं, देखो यहाँ पे स्क्रीन पे आ रहा होगा इशारा टेस्ट, ठीक है, कैसे करते हैं। अगर आपको ये कलर, अ, विजुअल है जो इसमें लिखा हुआ है तो आप पास हैं, ठीक है। इसके कहने का मतलब है कि कलर ब्लाइंडनेस अलाउ नहीं है, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूँ कलर ब्लाइंडनेस नॉट अलाउड, ठीक है। और देखो क्या लिखा है, बी एम आई जो है वो B M I should be minimum twenty and maximum thirty. तो बी एम आई जो है वो आपको मिनिमम ट्वेंटी होना चाहिए और मैक्सिमम थर्टी होना चाहिए, ठीक है। चलो अब आगे बात करेंगे हम लोग एज क्राइटेरिया की। एज क्या है GP rating ज्वाइन करने के लिए TS Rahman में। तो TS Rahman में एज के लिए क्या है, the rating should not less than seventeen and half year, not be over twenty five year on the date of commencement of training. भाई आपका एज साढ़े सत्रह से पच्चीस साल होना चाहिए जब आप ट्रेनिंग ज्वाइन करो, इंस्टीट्यूट ज्वाइन करो तब, ठीक है। और age limit twenty seven year for candidate holding a degree and diploma. जो कैंडिडेट डिग्री और diploma कर रहे हैं उनके लिए ट्वेंटी सेवन ईयर का एज है, ठीक है। और five year for S C S T and two year for female candidate. यहाँ पे एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर का रिलैक्सेशन मिलता है और टू ईयर का फीमेल कैंडिडेट को, वो चाहे जनरल हो या फिर ओबीसी कोई भी हो, फीमेल कैंडिडेट होनी चाहिए, टू ईयर का उनको रिलैक्सेशन मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग, और जो भी लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, Telegram group, WhatsApp group, Instagram, सब कुछ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। तो जाके एक बार डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर लेना। नेक्स्ट देखो कोर्स fees और DURATION की बात करें तो कोर्स fees जो है वो दो लाख उनतालीस हज़ार है, two lakh thirty nine thousand है, और ये टाइम टू टाइम वेरी करता है, तो आप लोग वेबसाइट चेक करते रहना, कभी ज़्यादा भी हो सकता है कभी कम भी हो सकता है, ठीक है। और कोर्स DURATION की बात करें तो ये जो है कोर्स DURATION सिक्स मंथ का होता है, gp rating approx twenty five twenty five week, ठीक है। और अब बात करते हैं प्लेसमेंट की। सबसे बड़ी बात है कि TS Rahman में प्लेसमेंट कितना है, ठीक है। तो TS Rahman में 100% प्लेसमेंट है, ठीक। बट अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे तभी प्लेसमेंट मिलेगा, क्योंकि इसमें कंपनी आती है जो कि पर्सनल इंटरव्यू लेती है, ठीक है। तो अगर आप इंटरव्यू क्लियर नहीं कर पाते तो आपका प्लेसमेंट नहीं हो पाएगा, तो प्रिपरेशन अभी से चालू कर दो, ठीक है। और इसके फॉर्म जो है वो मिड अगस्त में आएँगे, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, ठीक है, चैनल सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी डाउट हो कमेंट कर देना। Thank you so much.